Point. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. जैसा कि जान रहे हैं, इंटर स्तरीय भर्ती परीक्षा के लिए आवश्यक निर्देश किया है कि इंटर स्तरीय भर्ती परीक्षा के लिए करना होगा इंतजार। तो वो कौन सा एग्जाम है भाई, आइए देखते हैं। बीपीएससी यहाँ का आ रहा है तीन माह के बाद होगी इंटर स्तरीय भर्ती परीक्षा। ये क्यों, आखिर रीजन क्या हो गया? तो जैसे जानते हैं कि पटना वरीय संवाददाता इंटर स्तरीय भर्ती परीक्षा के लिए तीन माह इंतजार करना होगा। बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने लगभग नौ वर्षों के बाद द्वितीय इंटर स्तरीय भर्ती के लिए वर्ष 2023 में वैकेंसी निकाली, लेकिन पहली इंटर स्तरीय परीक्षा के लिए 2014 में विज्ञापन निकाला था। इसका फाइनल रिजल्ट सात साल में पूरा हुआ। ये बड़ी अफसोस की बात है। आयोग के स्तर से आयोजित होने वाली परीक्षाएं अक्सर देर से होती है। हालांकि यहाँ के अधिकारियों की माने तो आयोग में हमेशा कर्मियों की कमी रही है। वहीं दूसरी इंटर स्तरीय भर्ती के लिए वर्ष 2023 के नवंबर तक आवेदन लिया गया। इसमें सुधार के लिए दो बार मौका भी दिया, लेकिन दूसरी बार आयोग ने 18 मार्च तक सुधार का मौका दिया। इसके बीत जाने के बाद अब भी तक आयोग की वेबसाइट पर परीक्षा संबंधी कोई जानकारी उपलब्ध नहीं कराई गई। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार अब चुनाव के बाद ही परीक्षा संभव होने की बात कही जा रही है। जैसा कि जान रहे हैं, अब लोकसभा चुनाव के बाद ही परीक्षा संभव है। यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो अभ्यर्थी को तीन माह और इंतजार करना होगा। इसके बाद ही आयोग तय करेगा कि कब से परीक्षा होगी। विज्ञापन निकालने के बाद अब तक सिर्फ आवेदन लिया गया है। इंटर स्तरीय परीक्षा के लिए साढ़े पच्चीस लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है और इतने अभ्यर्थियों की परीक्षा कराना भी चुनौती है। खासकर वर्तमान परिस्थिति में इतनी सतर्कता के बाद भी परीक्षा पेपर लीक हो जा रहा है, ये काफ़ी ही दुख भरी बात है। कैंडिडेट कितने ही मुश्किल से एग्जाम की तैयारी करते हैं, उसका एज निकला जा रहा है, ये बहुत ही दुखद घटना है। चुनौती यह है कि परीक्षा को कैसे बगैर पेपर लीक के करा लिया जाए, इसी पर सबसे अधिक मंथन आयोग को करना पड़ रहा है। बारह हजार एक सौ निन्यानवे रिक्तियों के लिए आवेदन लिया गया है, लेकिन एलडीसी राजस्व कर्मचारी, पंचायत सचिव, फाइलेरिया इंस्पेक्टर, सहायक प्रशिक्षक और टैंक सहायक क्लर्क व अन्य पदों पर भरे जाएंगे। लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video. Please like, share and comment.